आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Two lamps, uh, one rated 100 watt and 220 volt and other 200 watt and 220 volt are connected in series in parallel to electric main supply 220 volt. Find the current drawn each case. तो आपको करंट निकालनी हर एक केस के अंदर। जब आप सपोज करो यहाँ पे जो करंट निकालते हैं फर्स्ट लैंप के through, current in first lamp है ना, फर्स्ट लैंप के अंदर करंट क्या होगी, तो I one is equal to जाएगा this is P upon V है ना, क्या होता है this is P one by V, ठीक है। तो पी वन कितना दे रखा हमारे पास, जैसे हंड्रेड बाय टू ट्वेंटी, तो कितना हो जाएगा, जैसे फाइव बाय इलेवन एम्पियर की जो करंट फ्लो होगी, ठीक है, फाइव बाय इलेवन, ठीक है। अब सेकंड क्या है कि current in second lamp, current in second lamp, तो आई टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, I two is equal to जैसे पी टू बाई वी, फिर से है ना, सप्लाई तो एक ही है, तो जाएगा सिक्सटी बाय टू ट्वेंटी, तो कितना जाएगा थ्री बाय इलेवन एम्पियर है ना। तो ये क्या है बच्चों, यहाँ पे जो आपने पहले सीरीज में कनेक्ट कर रखा है, ये अलग-अलग हमने करंट यहाँ पे मेजर कर लिया, ठीक है। यदि आप, आप इन पैरेलल कनेक्शन में देखें, in parallel connection, in parallel connection, तो दोनों को दोनों जो लैंप है ना पैरेलली कनेक्ट कर रखे हैं, तो आपको पता दोनों के लिए जो करंट होगी इस तरह से, यहाँ पे फर्स्ट लैंप और ये सेकंड लैंप, ठीक है। तो जब पैरेलल कनेक्ट होगा तो यहाँ से करंट जाएगी, तो यहाँ से करंट एक तो आई वन जाएगी, एक आई टू जाएगी यहाँ से, है ना, और यहाँ टोटल करंट, तो आई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, जैसे I one plus I two, तो कितना जाएगा फाइव, ये ऊपर वाला कितना है, जैसे five by eleven, five by eleven plus three by eleven, तो टोटल करंट हो जाएगा जैसे eight by eleven ampere. This is our answer.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।